Welcome to PRATAP CLASSES दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज चर्चा करेंगे स्पेशल हम इंडिया Current Affairs के खेल परिदृश्य 2023 की। तो खेल परिदृश्य 2023 स्पोर्ट्स के जितने भी 2023 के अंदर क्वेश्चन बन रहे हैं और 2022 के अंदर जो कि एग्जाम के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसकी ही हम चर्चा करेंगे। देखिए, जैसे अंडर 19 महिला विश्व कप 2023 हुआ था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स अभी हाल ही में हुए हैं और ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023, इस प्रकार सारे जो इंपॉर्टेंट जो है एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है उनकी हम चर्चा करेंगे स्पेशल। इसकी पीडीएफ आपको PRATAP CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध हो जाएगी और प्रत्येक विद्यार्थी टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप जो है इंडिया Current Affairs अच्छी तरीके से तैयार कर पाएंगे। पचास रुपये PRATAP CLASSES जो है, PRATAP CLASSES आपको सर्वप्रथम क्या करना है, PRATAP CLASSES APP download करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको वहां पे टेस्ट सीरीज मिलेगी India plus world Current Affairs की, तो उसे लेना है और उसके बाद आपको वहां पे जो है टेस्ट सीरीज के अंदर पीडीएफ जो जनवरी से लेकर जनवरी 2022 से लेकर जनवरी 2023 तक पीडीएफ आपको फ्री मिलने वाली है। उस पीडीएफ को अच्छे तरीके से पढ़िए और टेस्ट सीरीज करिए, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं जो विद्यार्थी एलडीसी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो ये वीडियो एलडीसी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। देखिए, पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल ही में अंडर 19 महिला विश्व कप किस टीम ने जीता है? तो अभी हाल ही में अंडर 19 महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो वो जीता है भारत ने। अपने देश भारत ने अंडर 19 महिला विश्व कप टीम का खिताब जीता है। देखिए, मुख्य तथ्य की बात करें, अंडर 19 वर्ल्ड कप का संस्करण था, पहला संस्करण था भारत के अंदर। आयोजन तिथि की बात करें तो 14 जनवरी से 29 जनवरी 2023 को हुआ था। इसमें मेजबान किसने की थी? मेजबान देश किया था दक्षिण अफ्रीका। और कुल टीमें कितनी थी इसमें? 16 थी। और कुल मैच कितने खेले गए थे? 41। तो ये आपको याद रखना है किसने जीता है अंडर 19 महिला विश्व कप। तो ये एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमारे देश भारत ने जीता है, तो पक्का एग्जाम में क्वेश्चन छपेगा। देखिए, मुख्य तथ्य की आगे बात करते हैं और फाइनल मुकाबला 29 जनवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका के पोचेस्ट्रम में भारत और इंग्लैंड के मध्य खेला गया। इस मुकाबले में भारत ने इंग्लैंड को 7 विकेट से हराकर अपने नाम खिताब कर लिया था। तो फाइनल मैच किनके बीच हुआ था? भारत और इंग्लैंड के बीच, जिसमें भारत ने क्या है ये खिताब अपने नाम कर लिया। इसमें भारत की कैप्टन कौन थी ये पक्का याद रखना है, शेफाली शर्मा, जो कि भारत को आईसीसी ट्रॉफी जीतने वाली पहली महिला कप्तान बनी अभी, इसलिए हो सकता है शेफाली शर्मा से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए। प्लेयर ऑफ द मैच किसे मिला है? तो तीतस साधु थे, ये गेंदबाज थे, ठीक है। और player of the tournament Grace Scrivens, इन्हें इंग्लैंड के खिलाड़ी को दिया गया प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट। तो ये आपको याद रखना है, player of the match Titas Sadhu को गेंदबाज है ये, और player of the tournament Grace Scrivens England के हैं।
देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, दो नंबर, जो कि एग्जाम में पक्का छपने वाला है। इस रिलेटेड सीईटी के एग्जाम में पक्का छप गया है, क्योंकि इससे पहले ये शीर्ष स्थान पदक तालिका में नहीं आया था। तो सीधा पूछा कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का पांचवां संस्करण कहां पे हुआ था? वो तो हुआ था मध्य प्रदेश में। लेकिन अब पूरी चर्चा करेंगे कि कौन से राज्य ने कितने पदक जीते और शीर्ष स्थान पर कौन सा रहा है। देखिए क्वेश्चन की बात करते हैं, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 के पांचवें संस्करण, आपको याद रखना है एक तो पांचवां संस्करण है, का पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा? महाराष्ट्र राज्य एक सौ इकसठ पदों के साथ, कुल एक सौ इकसठ पदों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। अब खेलो इंडिया यूथ गेम्स है तो देखिए मुख्य तथ्य में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का संस्करण था पांचवां, ठीक है। खेलों की मेजबानी किसने की थी? मध्य प्रदेश के अंदर भोपाल, ठीक है, भोपाल ने। आयोजन था इसका 31 जनवरी 2023 से 11 फरवरी 2023 तक हुए हैं, तो ये 11 फरवरी को समाप्त हो गए और महाराष्ट्र ने इसमें क्या किया, शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। आगे देखिए पदक तालिका की हम चर्चा करते हैं जो कि हमारे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। देखिए महाराष्ट्र ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है तो इसने स्वर्ण पदक दिए थे छप्पन, सिल्वर पदक इनने पिचपन प्राप्त किए थे और कांस्य पदक पचास, कुल कितने हो गए एक सौ इकसठ पदक महाराष्ट्र ने प्राप्त किए। हरियाणा की बात करें तो स्वर्ण पदक है इकतालीस, सिल्वर पदक बत्तीस और कांस्य पदक पिचपन, तो कुल पदक 128 के साथ दूसरे नंबर पर हरियाणा रहा था। तीसरे की बात करें तो मध्य प्रदेश रहा था, इसमें स्वर्ण पदक की बात करें तो उनचालीस, सिल्वर पदक की बात करें तो तीस, कांस्य पदक की बात करें तो सत्ताईस, कुल पदक कितने जीते इसने मध्य प्रदेश ने छियानवे। और राजस्थान का कौन सा स्थान रहा ये आपको याद रखना है, चौथा स्थान राजस्थान का रहा जिसमें उन्नीस स्वर्ण पदक, दस सिल्वर पदक और कांस्य पदक उन्नीस, यानी कुल पदक राजस्थान ने 48 पदक जीते थे। पिछली बार राजस्थान कौन से चौथा जो संस्करण हुआ था उसमें राजस्थान कौन से स्थान पर रहा था, दसवां स्थान था पिछली बार दो चौथे संस्करण में, ठीक है। लेकिन अब की बार चौथे स्थान पर आ गया है, तो बहुत मेहनत की है राजस्थान ने। देखिए नौ शहरों में आयोजित हुए थे इन खेलों में छत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पांच हजार आठ सौ बारह खिलाड़ी, लगभग कितने छह हजार खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिया था। आंकड़ा हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए। और कितने गेम थे इसमें, सत्ताईस गेम थे कुल, ये भी याद रखना है। अब इसमें कई गेम जो है जोड़े गए थे, देखिए कौन कौन से है। पहली बार पानी के खेल अर्थात यानी कायाकिंग, कैनोपिंग और कैनोस्लाम और फेंसिंग खेलो इंडिया गेम्स के इस संस्करण में हिस्सा थे। तो हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए कि अब की बार कौन कौन से जो है गेम जोड़े गए थे, तो ये आपको याद रखना है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम से पक्का एलडीसी के एग्जाम में छपने वाला है, कैसे भी छपे छपेगा जरूर। या राजस्थान का पूछा जाए कि राजस्थान ने कौन सा जो है पदक तालिका में प्राप्त किया है। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं।
हाल ही में बाईसवां ग्रैंड स्लैम यानी ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का पुरुष एकल की बात कर रहे हैं तो खिताब किसने जीता है? तो पुरुष एकल का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने। सर्बिया के हैं, कहाँ के हैं? सर्बिया के हैं ये नोवाक जोकोविच। इन्होंने अभी हाल ही में 2023 का ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का खिताब जीता है। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने, सर्बिया के हैं ये। देखिए इन्होंने कितनी बार जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन जीते हैं, लेकिन इन्होंने 10 बार जीत लिए। कितनी बार? 10 बार जीत लिए। देखिए इन्होंने पहले शुरुआत में 2008 में जीता था, फिर 2011 में, फिर 12 में, फिर 13 में, फिर 15 में, फिर 16 में, फिर 19 में, फिर 2021 का इनके ही नाम था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 और 2023 का जो है नोवाक जोकोविच ने अपने नाम कर लिया है। वही बात करें तो 2022 का 21 का फ्रेंच ओपन इन्होंने जीता था, किन्होंने? नोवाक जोकोविच ने। जो यूएसए ओपन हुआ था 2018 का इन्होंने जीता था और 2022 का जो विंबलडन हुए थे वो किसने जीता था? नोवाक जोकोविच ने। तो ये आपको याद रखना है। और आपसे पूछ ले कि जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है 2022 का किसने जीता, ये हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए, तो वो थे राफेल नाडाल। तो राफेल नाडाल जो है बाईसवां जीता था, लेकिन तेईस का किसने जीत लिया? नोवाक जोकोविच ने। तो पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी, यहाँ से क्वेश्चन बाहर जाएगा ही नहीं। देखिए मुख्य तथ्य की बात करते हैं। वर्ष 2023 का पहला ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ओपन। ये ऑस्ट्रेलिया ओपन किस खेल से संबंधित है? टेनिस टूर्नामेंट से। का पुरुष एकल का खिताब सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने जीता है, ये आपको याद रखना है। देखिए आयोजन स्थल था मेलबर्न विक्टोरिया के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर हुआ था ये 2023 का। आयोजन तिथि देखिए 16 से 29 जनवरी 2023 को। पुरुष एकल उपविजेता की बात करें तो कौन से रहे थे? तो वो रहे थे स्टीफानोस सिटिसिपास, ग्रीस के ये जो है खिलाड़ी हैं, इन्होंने उपविजेता रहे थे पुरुष एकल में। नोवाक सबसे ज्यादा 10 बार ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाले खिलाड़ी बन गए, मैंने पहले भी बता दिया। देखिए उन्होंने अपने 22वें ग्रैंड स्लैम खिताब के साथ राफेल नाडाल की बराबरी कर ली है, तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं चार नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में बाईसवां ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023, यहाँ पे देख लेना महिला एकल का खिताब है, क्योंकि जो है एग्जाम में अब इस प्रकार पूछा जाता है कि पुरुष एकल का किसने जीता और महिला एकल का, हो सकता है दोनों दे दिए जाए कि पुरुष व महिला एकल का खिताब किसने जीता, तो आपको दोनों याद करने हैं। तो देखिए 2023 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है, तो महिला एकल का जीता है आयरेना सबालेंका ने। आयरेना सबालेंका ने 2023 का महिला एकल का खिताब जीता है, कौन सा? ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में। देखिए मुख्य तथ्य की बात करते हैं, ऑस्ट्रेलिया ओपन का महिला एकल खिताब बेलारूस की है, ये कहाँ की है? बेलारूस की आयरेना सबालेंका ने अपने नाम किया है।
देखिए अरीना सबालेंका का यह पहला एकल जो है ग्रेड स्लैम था और महिला एकल उपविजेता की बात करें तो एलेना रायबकीना, इन्होंने क्या है उपविजेता रही थी ये, लेकिन विजेता कौन रही थी? आयरेना सबालेंका। तो ये आपको याद रखना है। देखिए मैं आपको बता देता हूं, तो इसमें पुरुष एकल का किसके पास था? नोवाक जोकोविच, नोवाक जोकोविच ने जीता था, ठीक है। और महिला का किसने जीता? आयरेना सबालेंका ने। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं, सीधा का सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है एलडीसी के एग्जाम में, आगामी एग्जामों के लिए। आगे बात करेंगे पांच नंबर क्वेश्चन की। देखिए नई दिल्ली में खेले गए इंडिया ओपन बैडमिंटन 2023 प्रतियोगिता में पुरुष व महिला वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? तो अब देखिए नई दिल्ली में खेले गए थे कौन सा? इंडिया ओपन बैडमिंटन 2023 प्रतियोगिता हुई थी, जिसमें पुरुष व महिला वर्ग के एकल खिताब तो किसने जीते थे? तो देखिए ये जीता था, किन्होंने जीता था? ये जीता था कलनावुत वित्ती दर्शन व आन सी यंग, इन दोनों ने जो है महिला व पुरुष एकल का खिताब जीता। आन सी यंग क्या है? महिला है, और कनलावुत वित्ती दर्शन ये क्या है? पुरुष है। इन दो, दोनों ने क्या जीता है? इंडियन ओपन बैडमिंटन 2023 का खिताब अपने नाम है किया गया और ये कहां पे हुआ था? नई दिल्ली के अंदर हुआ। देखिए मुख्य तथ्य की बात करते हैं, प्रतियोगिता का नाम था योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2023। ये है आयोजन स्थल हुआ था इसका के डी जादव इंडोर हॉल नई दिल्ली के अंदर। पुरुष एकल का जीता था कलनावुत वित्ती दर्शन, ये खिलाड़ी है थाईलैंड के, और महिला एकल का खिताब जीता था आन सी यांग, ये कहाँ की है? दक्षिण कोरिया की खिलाड़ी है। इन दोनों ने अपने नाम किया था इंडिया ओपन 2023। आगे बात करते हैं छह नंबर, मलेशिया ओपन दो बैडमिंटन 2023। अब मलेशिया ओपन का संबंध पूछा जाता है तो बैडमिंटन से है। 2023 प्रतियोगिता में पुरुष एकल व महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो मलेशिया ओपन 2023 हुआ था, उसमें पुरुष एकल और महिला एकल प्रतिस्पर्धा में खिताब किसने जीते थे? तो ये जीते थे वेक्टर विक्टर एक्सेलेंसन व अकाने यामागुची। तो इन दोनों ने पुरुष व महिला का खिताब जीता है मलेशिया ओपन बैडमिंटन 2023। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। मुख्य तथ्य की बात करें, प्रतियोगिता का नाम था पेट्रोनास मलेशिया ओपन 2023, आयोजन स्थल हुआ था कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो मलेशिया ओपन बैडमिंटन 2023 का खिताब किसने जीता? विक्टर एक्सेलेंसन व अकाने यामागुची ने ये जीता है। देखिए सात नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, मोस्ट कर लेना, विजय हजारे ट्रॉफी टूर्नामेंट का विजेता टीम रही है। तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। तो ये जीती है सौराष्ट्र ने। किसने जीती है? सौराष्ट्र ने विजय हजारे ट्रॉफी टूर्नामेंट का खिताब है जीता था 2022-23 में। देखिए मुख्य तथ्य की बात करें, बीसीसीआई एक दिवसीय क्रिकेट का सत्र 2022-23 का विजय हजारे ट्रॉफी टूर्नामेंट 12 नवंबर से 2 दिसंबर 2022 को खेला गया था। इसमें कुल टीमें थी 38। मैच स्टेडियम था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद, क्योंकि एग्जाम में सीधा ही पूछा जाता है कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहाँ पे है, अहमदाबाद के अंदर है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसे दिया गया? ऋतुराज गायकवाड़ को, महाराष्ट्र टीम के थे ये, और सौराष्ट्र टीम के कप्तान थे जयदेव उनादकट, ठीक है, जयदेव उनादकट है, ये थे सौराष्ट्र टीम के कप्तान। तो विजय हजारे ट्रॉफी सौराष्ट्र ने जीती थी, ये आपको याद रखना है। आठ नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता है? फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो अर्जेंटीना ने फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब अपने नाम किया था। देखिए मुख्य तथ्य की बात करें, ये संस्करण था बाईसवां, बाईसवां विश्व कप था फीफा का। आयोजन स्थल कतर दोहा के अंदर हुआ था। भाग लेने वाली टीमें थी बत्तीस, फुल मैच खेले गए थे चौसठ। उद्घाटन समारोह देखिए अल बायत स्टेडियम अल खोर कतर के अंदर है, ये स्टेडियम का नाम है अल बायत स्टेडियम अल खोर। फाइनल मुकाबला हुआ था अर्जेंटीना व फ्रांस के बीच, जिसमें विजेता टीम कौन रही थी? अर्जेंटीना, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में। तो मैंने आपको पूरी डिटेल बता दी है। तो जितने भी विद्यार्थी लाइव जुड़े वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब देखिए इसमें प्रमुख अवार्ड दिए जाते हैं। देखिए प्रमुख अवार्ड है गोल्डन बॉल अवार्ड, इसमें क्या एक सोने की बॉल दी जाती है तो लियोनेल मेसी अर्जेंटीना को, ठीक है। आगे बात करें golden boot awards, Kylian Mbappe France को दिया गया था गोल्डन बूट का अवार्ड। तो इसमें गोल्डन जो है शूज बना होता है गोल्डन का, वो दिया जाता है, तो किलियन एम्बापे फ्रांस के खिलाड़ी थे उन्हें दिया गया, और गोल्डन जो बॉल है वो दिया गया था मेसी को। ये है अर्जेंटीना की जो विजेता टीम रही थी। आगामी फीफा वर्ल्ड कप 2026 8 जून से 3 जुलाई के दौरान कनाडा, मेक्सिको और अमेरिका की संयुक्त मेजबानी में होगा और इन्हें अभी हाल ही में शामिल भी कर लिया गया है। पिछला फीफा वर्ल्ड कप 2018, वर्ष 2018 का फीफा वर्ल्ड कप में 14 जून दो से 15 जुलाई के खेला गया था। इसमें विजेता टीम रही थी फ्रांस। 2018 का जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था 2018 का, उसमें फ्रांस विजेता रही थी। लेकिन 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था उसमें विजेता टीम रही थी अर्जेंटीना। ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे नौ नंबर क्वेश्चन की। देखिए महिलाओं का F I H nation cup 2022 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए भारतीय महिला हॉकी टीम का नेशन 2000 कप खिताब किसने जीता है? तो वो जीता है भारत ने, अपने देश भारत ने। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए मुख्य तथ्य, भारतीय महिला हॉकी टीम ने 17 दिसंबर 2022 को स्पेन को हराकर महिलाओं का जो है क्या F I H I S nation क्या है F I S nation cup 2022 का फाइनल जीत लिया था। इसमें मेजबान कौन था? स्पेन के अंदर हुआ था ये। महिलाओं का महिला हॉकी टीम नेशनल कप 2022 का खिताब भारत देश ने अपने नाम किया था। आगे बात करते हैं दस नंबर क्वेश्चन की। अठहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप 2022 में पुरुष व महिला एकल खिताब अपने नाम किया था।
कौन सी है? अठहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप 2022 में। तो ये थे कौन कौन थे? तो ये थे अभय सिंह और जोशना चिन्नप्पा। इन दोनों ने अठहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप 2022 का पुरुष व महिला एकल का खिताब अपने नाम किया था। पुरुष में थे अभय सिंह और जोशना चिन्नप्पा महिला। मुख्य तथ्य की बात करें, आयोजन स्थल था चेन्नई में हुआ था ये अठहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप। पुरुष एकल का खिताब अभय सिंह ने और महिला एकल का खिताब जोशना चिन्नप्पा ने। अब ये, ये सारी के सारी पीडीएफ आपको PRATAP CLASSES के, PRATAP CLASSES के कहाँ पे मिलेगी? PRATAP CLASSES के ऐप पर आपको उपलब्ध होगी। तो सभी विद्यार्थी PRATAP CLASSES का ऐप डाउनलोड करें, वहां पे आपको फ्री मिलने वाली है सारी की सारी पीडीएफ फ्री मिलेगी। प्रत्येक, अब मैं स्पेशल पुरस्कार से रिलेटेड भी वीडियो बनाऊंगा, यानी करंट का इंडिया का एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। तो फ्री जो है आपको मिलने वाला है, इसमें आपको इसकी फ्री क्विज भी मिलेगी, ठीक है, फ्री टेस्ट भी मिलेगा। उस टेस्ट सीरीज के अंदर जो आप पचास रुपए में लेंगे तो उसमें आपको सारा खेल, पुरस्कार, जो है नियुक्तियां, सारे के सारे इसमें टेस्ट फ्री दिए जाएंगे। तो पीडीएफ भी फ्री है और टेस्ट के अंदर आपको पचास रुपए जो है पे करने पड़ेंगे, ठीक है, तो ताकि आप पीडीएफ को अच्छी तरीके से कवर कर पाए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, IISF Presidents Cup rifle pistol shotgun 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? तो देखिए आईआईएसएफ जो होता है राइफल होता है, पिस्टल का होता है, 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है फ्रांस ने। किसने जीता है? फ्रांस ने अपने नाम किया 2022 का खिताब। देखिए आयोजन स्थल की बात करें काहिरा मिस्र के अंदर। फ्रांस के पदक थे तीन स्वर्ण, दो रजत, एक कांस्य पदक जीता था फ्रांस ने इसके अंदर, पिस्टल के अंदर। भारत के पदक देखिए इसमें एक गोल्ड मेडल, एक रजत पदक के साथ कौन से स्थान पर रहा था भारत? इसमें छठे स्थान पर रहा था। देखिए भारतीय पदक विजेता निशानेबाज रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। भारत की है ये, कौन है? बाज रुद्राक्ष निशानेबाज है रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल 10 मीटर एयर राइफल के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। मोंदजिल अंजूम महिलाओं की 50 मीटर राइफल में रजत पदक जीता है। तो ये आपको याद रखना है। अगले 12 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्व टेबल टेनिस की मेजबानी 2023 में कौन करेगा? मोस्ट कर लेना, तो गोवा। कौन करेगा? गोवा राज्य विश्व टेबल टेनिस मेज जो है मेजबानी 2023 करेगा। देखिए मुख्य तथ्य, गोवा की राजधानी पणजी 27 फरवरी से 5 मार्च 2022 23 तक विश्व टेबल टेनिस श्रृंखला कार्यक्रम की मेजबानी करेगा। यह पहली बार है जब भारत इस टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा, तो इसलिए ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए ये कौन से स्टेडियम में होगा? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर, ये स्टेडियम है कहाँ पे? गोवा के अंदर, ठीक है। गोवा की राजधानी पणजी में श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम है। विश्व टेबल टेनिस की मेजबानी गोवा करेगा, यानी भारत करेगा।
तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, डेविस कप 2022 का खिताब किसने जीता है? डेविस कप 2022 का खिताब जीता था, डेविस कप 2022 का खिताब जीता था कनाडा ने। किसने जीता था? कनाडा ने। और ये कौन सा था? 110वां। कौन सा? 110वां डेविस कप था। ये आपको याद रखना है। ये किसने जीता है? कनाडा ने जीता है। तो ये आपको याद रखना है। मुख्य तथ्य की बात करें, डेविस कप का संबंध जो है आपको पता है किससे है, और आयोजन स्थल मलांगा क्षेत्र है। और देखिए विजेता टीम है कनाडा खिलाड़ी डेनिस सापालाव और फिलिक्स आगर एलियासिम, उपविजेता ऑस्ट्रेलिया। तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन, पुरुषों का ATP tours final tennis tournament 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? पुरुषों का ATP ATP tours final tournament 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो वो भी जीता है नोवाक जोकोविच ने जीता था। ये आपको याद रखना है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, वीमेन टेनिस एसोसिएशन WTA की वर्ष 2022 की अंतिम स्पर्धा फाइनल का महिला एकल का खिताब किसने जीता था? तो ये जीता था, देखिए वीमेन टेनिस एसोसिएशन की वर्ष 2022 की अंतिम स्पर्धा फाइनल का महिला एकल का खिताब जीता था, वो जीता था कैरोलिना गार्सिया ने। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये सीटी के एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है। वीमेन टेनिस एसोसिएशन WTA की वर्ष 2022 की अंतिम स्पर्धा में फाइनल एकल महिला का खिताब कैरोलिना गार्सिया ने जीता था। आगे बात करते हैं, तो सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ बेल आइकन की घंटे दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। और प्रत्येक विद्यार्थी टेलीग्राम PRATAP CLASSES के टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें। आगे बात करेंगे सोलह नंबर, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021-22 का खिताब जीता था किसने? मुंबई ने। किसने जीता था? मुंबई ने जीता था। और मुख्य तथ्य की बात करें, प्लेयर ऑफ द मैच किसे दिया गया था? मुंबई के खिलाड़ी थे तनुष कोटियान को। तनुष कोटियान को सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया था। आगे बात करते हैं सत्रह नंबर, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने अक्टूबर माह के लिए ICC player of the month award के विजेताओं को किन खिलाड़ियों को देने की घोषणा सात नवंबर 2022 को की थी? तो देखिए player of the month award दिया गया है, तो वो किन्हें दिया गया था? तो ये दिया गया था विराट कोहली और निंदा डार को 2022 का। और player of the month award 2023 का किन्हें दिया गया है? तो शुभम गिल को। किसको? शुभम गिल को 2023 का जो है Player of the ICC player of the month award चुना गए थे। तो विराट कोहली और निंदा डार को दिया गया। देखिए मुख्य तथ्य, ICC men's player of the month Virat Kohli को, ICC women's player of the month किसे दिया गया था? निंदा डार को दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है। अठारह नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, Asian cup table tennis tournament 2022 में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता है? ये सीधा का सीधा किसमें पूछा गया था? सीटी के एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, तो ये जीता था मनिका बत्रा ने। देखिए कांस्य पदक जीता था क्योंकि ये भारत की खिलाड़ी थी इसलिए एग्जाम में पूछ लिया। तो जितना जो भी क्वेश्चन बाहर से रिलेटेड बन रहा है, राज्यों से बन रहा है, तो पक्का याद करें, पक्का क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसलिए हम मोस्ट क्वेश्चन लेकर आते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं। आपने देखा होगा हमारे करवाए गए जितने भी इंडिया Current Affairs क्वेश्चन है वो सारे के सारे यानी 40 से 45 क्वेश्चन इंडिया Current Affairs के डाले गए थे सीईटी के एग्जाम में, ग्रेजुएट लेवल के, सीईटी सीनियर सेकेंडरी के, तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं गया, सारे के सारे आए थे। तो मैं कहता हूं कि ऐप डाउनलोड करें और पीडीएफ पढ़ें और टेस्ट सीरीज जरूर करें ताकि आपका क्वेश्चन बाहर न जाए। मुख्य तथ्य आयोजन स्थल देखिए बैंकॉक थाईलैंड में है और महिला एकल का खिताब जीता था वांग यीदी चीन ने, पुरुष एकल का खिताब तोमोकाजू हिरोमोतो जापान ने जीता था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। Asian cup table tennis tournament 2022 जीता था मनिका बत्रा ने, भारतीय खिलाड़ी है, कांस्य पदक जीता था। देखिए 19 नंबर क्वेश्चन, हाल ही में फीफा वर्ल्ड हाल ही में फीफा क्लब विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो 2023 का खिताब किसने जीता है? रियाल मैड्रिड ने। किसने जीता है? रियाल मैड्रिड ने फीफा क्लब विश्व कप 2023 का खिताब जीता है। ये जनवरी की रिपोर्ट है, इसलिए मैंने सभी क्वेश्चन डाल दिए हैं जनवरी तक के। Spain, Spanish football club Real Madrid ने 9 साल में पांचवी बार फीफा वर्ल्ड जो है क्लब विश्व कप का खिताब अपने नाम कर लिया है। रियाल मैड्रिड का यह सोवा खिताब था, तो ये पक्का कर लेना, पक्का एग्जाम में छपेगा। तो देखिए फीफा क्लब विश्व कप 2023 रियाल मैड्रिड ने जीता है। 20 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को ICC player of the month चुना गया है? ये देखिए ये भी मैंने डाल दिया है 2023 का और ये पक्का छपने वाला है। ठीक है, 2023 का ICC player of the month तो ये जीता था शुभम गिल ने। किसने? पहले भी मैंने बताया था, शुभम गिल ने ICC player of the month 2023 का खिताब अपने नाम किया था। इस खिताब के लिए जनवरी के महीने में भारत के शुभम गिल, मोहम्मद सिराज और न्यूजीलैंड के डेवोन कॉनवे को नामित किया गया है। तो आपको ये भी याद रखने हैं, तो मोहम्मद सिराज को भी दिया गया है और न्यूजीलैंड के डेवोन कॉनवे को दिया गया है। तो ICC women's player of the month किसे दिया गया है? ग्रेस सिक्रेवेस इंग्लैंड को दिया गया है। कौन सा? आईसीसी वीमेंस यानी महिला का किसे दिया गया है? तो महिला का भी याद रखना आपको, यह है ग्रीस, ग्रेस सिक्रेवेस इंग्लैंड की महिला खिलाड़ी है, इन्हें आईसीसी प्लेयर वीमेन्स यानी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ दिया गया है। और पुरुष को किसे दिया गया? शुभम गिल को, जो भारतीय खिलाड़ी हैं।
आगे चर्चा करते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन की, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं छोड़ेगा आपका। हाल ही में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने केन्या लेडीज ओपन 2023, ठीक है, केन्या लेडीज ओपन 2023 का खिताब जीता है? तो प्रत्येक विद्यार्थी डेली हमारी Current Affairs की क्लास आती है सुबह सात बजे, उस सात बजे वाली क्लास को डेली रिवीजन करें, डेली देखें, शाम को पीडीएफ पढ़ें अच्छी तरीके से, और जो आपको इंपॉर्टेंट लगे आप कॉपी पेन लेकर साथ में बैठे उस क्वेश्चन को उतारें ताकि आपको क्वेश्चन पढ़ने में आसानी रहे। तो देखिए, भारतीय महिला खिलाड़ी केन्या लेडीज ओपन का खिताब किसने जीता था? तो अदिति अशोक ने ये जो है केन्या लेडीज ओपन का खिताब 2023 जीता है। देखिए मुख्य तथ्य, भारतीय गोल्फ खिलाड़ी अदिति अशोक ने मैजिकल कीनिया लेडीज ओपन का खिताब अपने नाम कर लिया है। तो ये भारतीय गोल्फ खिलाड़ी है तो ये पक्का पूछा जाएगा। क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि ये भारतीय खिलाड़ी ने जीता है। तो ये केन्या लेडीज ओपन 2023 अदिति अशोक ने। आगे बात करेंगे, अब ये रिलेटेड किससे है? गोल्फ है, गोल्फ खेल से है ये। बारह नंबर, बाईस नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 महिला सिंगल की चैंपियन कौन बन चुकी है? तो ये भी नया बन चुका है। तो देखिए 2023 की ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया है? तो वो जीता है आयरेना सबालेंका ने। पहले भी मैंने बता दिया, दो बार क्वेश्चन आ गया है। तो बेलारूस की आयरेना सबालेंका 24 वर्षीय खिलाड़ी है, ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला सिंगल की चैंपियन बनी है। यह उनका पहला ग्रेड स्लेम है, पहले भी बता दिया, ये डबल रिपीट हो गया क्वेश्चन, हमें तो रिवीजन करना है कैसे भी आई क्वेश्चन, तो ये याद कर लेना, पक्का छप सकता है। 22 नंबर फिर देखिए, हाल ही में पुरुष क्लब वॉलीबॉल विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये भी पक्का कर लेना, पुरुष है और क्लब वॉलीबॉल विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो हमारा देश भारत करेगा। तो ये पक्का रट लेना, पक्का पूछा जाएगा। पुरुष क्लब बॉलीवुड विश्व चैंपियनशिप 2023 और 24 का सत्र का आयोजन प्राइम वॉलीबॉल लीग यानी वीपीएल के तत्वावधान में भारत में किया जाएगा। इस चैंपियनशिप का आयोजन 6 से 10 दिसंबर 2023 को होने वाला है, आगामी होगा और ये भारत इसमें मेजबानी करेगा। गजब का क्वेश्चन देखिए, पक्का आएगा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में कुल कितने खेल शामिल किए गए? तो खेल कितने गए थे? 27 खेल शामिल किए गए थे, 9 शहरों में आयोजित किए गए थे लगभग, ठीक है। तो मुख्य तथ्य देखिए, 30 जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश में खेले गए खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पांचवें संस्करण का उद्घाटन होया। आयोजन देखिए 30 जनवरी से 11 फरवरी तक। स्टेडियम था भोपाल में तात्या टोपे स्टेडियम, ये पूछा जा सकता है। इस खेल में कुल लगभग 6000 एथलेटिक ने भाग लिया, तो ये आपको याद रखना है। महाराष्ट्र इसमें पदक तालिका में बेस्ट रहा था। एफ आई एच, ठीक है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है, ये भी पक्का कर लेना। मोस्ट मोस्ट लेकर आए हूं 2023 के, जो कि एलडीसी के एग्जाम में पक्का छपने वाले हैं। एफ आई एच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो ये जीता है किसने?
किसने जीता है? जर्मनी ने। किसने जीता है? जर्मनी देश ने ये खिताब जीता है एफ आई एच, ठीक है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का। देखिए मुख्य तथ्य, जर्मनी ने हॉकी विश्व कप के फाइनल में बेल्जियम को हराकर खिताब अपने नाम कर लिया है। तीसरी बार एफ आई एच पुरुष हॉकी विश्व कप खिताब है जीत लिया है। देखिए सभी विद्यार्थी PRATAP CLASSES के ऐप को डाउनलोड करें, वहां पे आपको नानक क्लासेस की जो टेस्ट सीरीज है वो है यहाँ पर लगभग 5000 प्रश्नों के साथ राजस्थान जीके की टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है। आगे हम चर्चा करेंगे, तो प्रत्येक विद्यार्थी ऐप को डाउनलोड करें, प्ले स्टोर से डाउनलोड हो जाएगा। India plus world current affairs की आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है मात्र पचास रुपए में, जिसमें आपको पीडीएफ है फ्री दी जाएगी। देखिए ये रहा एलडीसी के जो विद्यार्थी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्पेशल ये मुहिम चलाई गई है इंडिया और वर्ल्ड Current Affairs के लिए। जनवरी 2022 से जनवरी 2023 तक की पीडीएफ मिलेगी, पचास रुपए इसका प्राइस रहेगा और मंथली वाइज इसमें टेस्ट सीरीज आपको मिलने वाला है। अगर आपको कोई दिक्कत आए तो आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए हैं, इस नंबर पर आप कॉन्टेक्ट करके पूछ सकते हैं कि किस प्रकार हमें टेस्ट सीरीज लेनी है। तो देखिए जो विद्यार्थी रीट की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी तैयारी जीत की, तो अब हमें तैयारी जीत की ही करनी है। तो ई बुक की टेस्ट सीरीज देखिए, तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती के लिए ई बुक लॉन्च की गई थी, PRATAP CLASSES पर ऐप पर उपलब्ध है। मात्र पचास रुपए में आपको ये टेस्ट सीरीज मिल रही है। तो जाते जाते रीट के एग्जाम से पहले पहले इन टेस्ट सीरीज को अच्छी तरीके से निकाल दीजिए, पढ़ लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपको हूबहू क्वेश्चन है मिलने वाले हैं। तो देखिए जरूर डाउनलोड करें ऐप को ताकि आपको नवीनतम जानकारियां ऐप पर मिलती रहे, और PRATAP CLASSES के टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें ताकि आपको वहां पे पीडीएफ और क्विज भी प्राप्त हो सके। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आगामी जो 2023 के जितने भी पुरस्कार हैं उनकी हम चर्चा करेंगे, क्योंकि हमें एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण जो है क्वेश्चन चर्चा करने हैं। तो जय हिंद, जय भारत।